हाई फ्रेंट्स मैं हूँ आपका रोमियो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चनल टेक्निकल रोमियो पर हम सभी जानते हैं रिलाइंज जियो ने सबसे पहले अपने इंटरनेट की 4G सर्विस को लॉंच करके सभी टेलीकॉम कमपनियों को अपनी आउकात दिखा दी हम सभी जानते हैं कि रिलाइंज जियो ने अपना एक फीचर फोन लॉंच कर दिया है जो की cost of free है हाँ माना आपको इसके लिए 1500 रुपे देने होंगे लेकिन वह as a security deposit है जो आपको 3 साल की अबदी के बाद refund कर दिया जाएगा अगर आप phone वापस करना चाहते हैं तो और ये सब देखते हुए बाकी phone companies चुप तो बैठने वाली है नहीं तो आज ख़बर आ रहे है Intex की तरफ से खबर की माने Intex ने मंगलबार को भारत में अपना पहला 4G Enable Voyalty Feature Phone टर्वो प्लस 4G भारत में लाँच कर दिया है Intex ने इस phone का एलान मुकेश अमबानी दौरक जियो का feature phone के एलान किये जाने के बात किया यह phone company की नवरतन सीरीज के तहट आया है और साथ ही इस सीरीज में 8 दूसरे phone model भी है जिनकी कीमत 700 रुपे से लेकर 1500 रुपे के बीच में रखे गई है चलिए मैं शॉर्ट में बता देता हूँ phone का specification किस तरह से होगा 2.4 इंच की इसकी display दी गई है जो की QVGA होगी यह काई OS software वर्जन पर काम करेगा इसमें dual core processor के साथ में 512 MB की RAM दी गई है और साथी 4G भी internal space दिया गया है जिसे आप चाहें तो 32 GB तक extend कर सकते हैं इस 4G phone में camera होने वाला है 2 Megapixel का और वहीं front facing camera होगा इसका VGA तो दोस्तों कुछ इस तरह से Intex ने ऐलान किया है अपने इस phone के बारे में और हाँ एक और सवाल क्या इसमें Jio की SIM चलेगी या नहीं तो friends ये वोल्टी supported phone है इसमें Jio की SIM भी काम करेगी तो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा आया है तो लाइक करें शेर करें और अगर ये चनल आप पहली वार देख रहे हैं तो हमारी चनल को सब्स्राइब करना ना भूले मैं हर तरह के टेक रेलेटिज जानकारी आपके लिए लाता रहता हूँ तो मिलते हैं अगले अपडेट में तब तक के लिए बाबाए